पैसे पहुंचा है, कब दिये, किस दिन किस-किस को दिये, क्या कहें के दिये, इसकी तो जांच होनी चाहिए ना, और यह जो छूट और फरेब है कि देखिए हमारी सरकार, सरकार ने तो आपको एक स्वच राजनी की दी, विपक्षितन के नेता के पास मिली होती, तो क्या इसका नेतीजा होता, तुरंट इसको टैक्स कर रही हो जाता, और जो मेजर चैनल्स हैं आपके, जो भारत से जुड़ी होई है, वो दिखाती, ठीक है ना, फिर उस पिकाली के लोच होता कॉंग्रेस के प्रतीद, फिर तुरंट इदी पहुंच जाती, फिर तुरंट हमारे मित्रिक्ता उसमें नाम आ जाता, फिर मौजी जी पासम देते, के कॉंग्रेस पार्टी करॉप्शन से लिप्स नहीं, एक होता ना, आज क्युक्के ये कटकड़े में खड़े हैं और ये डायरी अब आपके सामने हैं, तो कोई इसकी जांच नहीं करेगा, इंकम टैक्स पूझेगा नहीं, इदी आगे कोई कदम नहीं बढ़ाएगा, जीक है न, कोई पास पूझतात होगी नहीं, और ब्रतानमंगरी जी कहेंगे, मुझे तो बालूँ नहीं, मैं तो अकेला हूँ, मैं तो गुद्रात से अकेला आया था, मेरा तो परिवार भी नहीं है, इसा बाशन होगा न? अरे परिवार के बिना बगर इतना पैसा ले रे हो तो आपको परिवार की दूरत क्या है? तो यह कोई आप सद्धे चुपा नहीं सकता उस दिन में आपको जो डी मॉनेटाइजेशन का स्कैम दिया ऐसे बड़ा स्कैम हो सकता हैं तो अब कुछ और दिखाने बादा हूं उसकी अगली कड़ी दिखाने बादा हूं करोणों रुपे यह बनाते हैं पर हम दिखाते हैं और आज इनको कोई सवाल नहीं पुछेगा है अब दावी देखे करता हूं कि कोई मेजर चैनल दिखाएंगी नहीं लावा देखा हूं कोई हिम्मत नहीं है एलिफोन आजाएगा दिखा कैसे रहे हूं और यहीं सब लोग आज चुनाव में खड़े हूं है वो प्रजान मंत्री जी कुछ खड़े हूं है तो हम चाहते हैं कि पहले तो प्रजान मंत्री जी इसके बारे में पगली घरी बताएं कि यह सच है या नहीं और अगर नहीं है तो तुरंट यह डिव रफाजी को एरेस्ट करना चाहिए और वो कि बताएंगे कि सच है और अगर है सच तो क्या सच है साथ साथ में इंकम टैक्स कि अधिकारी तुरंट इन मंत्रियों के पास जाएं और उनसे पूछें कि पहले जब हम आपके पास आए थे तो आपने जवाब नहीं दिया था अब तो जवाब दे दीजिए अब तो यह ताहरी आपके सामने हैं और अगर ऐसा नहीं होता तो हम यह सोचेंगे के इंकम टैक्स डिपार्टमेंट इनकी तरफ तारी कर रहा है और इदी को भी फिर पहुंचना चाहिए और काले धन का जो मनी ट्रेल है इस काले धन का मनी ट्रेल है उसको कहां कहां तक पहुंचा वो भी बताना चाहिए तो मोजी जी यह जो आप भाशन देते हो ना कर में कोई स्क्राइम नियुगा तो स्क्राइम तो हमाम में आपको दिखा दिए और एक कैमरा के द्वारा दिखा दोर्गार रहा कि किस तरह से दिसंबर 31, 2016 के बाद किस तरह से गुटाले हो रहे थे और किस तरह से 2000 जबाब के मुख्यमंत्री वहां सर्था में थे चीफ मिनिस्टर थे किस तरह से वहां पैसा इकठा किया जा रहा था आपके आपको असका इस्तमान करों दो रूप्यों और यह जो बड़े-बड़े पार्शन देते थे कि मैं कावातन वहां